मुंबई के वर्ले में हेलो मैगजीन फॉर्स्स लिमिटेड एडिशन कॉफी टेबल बुक आइकॉनिक ज्वेग्स इंडिया की लॉंचिंग की इस मौके पर कई मश्रूर कलापार जैसे अधिति राव है कि उर्वशी रौतिला, डेजी शा, आर्टी छाबरेया, आधि इपस सबस्क्क्राइब करन में है। दोग देख गड़िव नेहां चुछल को भाड़िव इस तदेख तो जोगले टो टोग तूम ज में आप घड़िव तोस्ट पाड़िव इसलों के कुछ वूली कुंछ पूला इस नूर्च पोड टोगले इस धेटीव इसे बाग़ें जौल स्वलुम आप यस पुछ पोड व वो लब एंगान वेद टाइट जोरीणा, व बातौ जान दोटेट कर्फुरीज भैसने में बैने लॉटी फिर टाइटक टाइट बैने गलेख विड ठाइट में गार कि अरुनायर के साथ। वो लेग एट टाइट एक्स्लिस थे आप। लाँच की थी, it wasn't easy because India में ऐसे कभी कुछ हुआ ही नहीं था कि celebrity pure magazine होती, अभी तक सिरफ film magazines थी, या फैसन magazines थी, या विमन's magazine थी तो बहुत डेलिकेटली हमें अभी तक हमारी जर्नी, अब तो of course we are one of the established magazine, पर हमें मालूम नहीं था कि how to handle the ego, how to handle and so that has been challenging there were times when a celebrity did get upset on the way we covered it but we learnt our lessons from it thank you I love jewellery and I think Indian jewellery has its own charm I think you, no matter people talk about Italian designs and about French designs but with Indian there's a certain uniqueness which you have and I think this is a great event to be especially being a girl and you know, we all love jewellery so yeah, I'm super excited actually, no I would share one thing, the first jewellery that I bought for myself was with my first paycheck and it was this little diamond pendant two carat diamond and yeah, that is my only piece of jewellery that I bought for myself it's very special because it was my first so yeah I think you have got a lot of fun because Raaz's teaser is that it's not a reveal it's not a reveal it's not a reveal it's not a reveal so I think that's the idea people don't want to know what exactly is happening what's happening just a little bit of curiosity I think to grow up and yeah so basically secrets are not good and secrets destroy a relationship that's the basic concept of Raaz so I took a friend of mine in Hyderabad I took her to the shop and sorry and he helped me in Joolery it's a different ball game all together it's a lot of effort I put into it I just don't think that's what we are seeing but there are people who put in a lot of hard work and it's amazing alone action it's all they have and they have to acknowledge and they have to do so I am very happy this is a gift ना ही मैं पतानी किसी को देता भी निवा रगदे लेकिन definitely! What makes me happy? मेरी jeep देखे मुझे बहुत कुशी होती है, मुझे लगता है मेरे jewelry मेरी jeep है लडकों के लिए अपनी बाइक, अपनी jeep काफी जादा हो एक jewelry की तरह होती है और लेडीज के लिए अतना ही माइने रखती होगी तो मुझे तो मेरी जीब देखके और उसमें बैठके और उसमें लॉंग राइप को जा के बहुत पुछ हूँ विल्कुल, विजोई सर डिरेक्ट कर रहे हैं, विक्की कोशल और मैं एक साथ काम करने वाले हैं मैं बहुत ज्यादा शुष हूं इस बात से क्योंकि शाम कशल जी का मैं बहुत बड़ा फैन हूं और उन्हों ने पता निहीं अपने आप में वो इंडस्ट्री है और एक इतने बड़े आदवी से मुझे मिलने को मिलेगा, I'm sure set पे में जाओंगा, I hope Vicky मुझे मिलवाएंगे और Vicky के काम कम है, बहुत बड़ा फैन हूँ, so एक father and son, both of them are doing such amazing work एक जो देखके connect होता है, वो मुझे Vicky को देखके, अभी हम लो मिले नहीं है हलाकी, बड़ उनका काम देखके, और उनको देखके, और उनको देखके, बहुत खुशी हो दिया, और लगता है कि कोई बहुत sincere और कोई बहुत प्यारा सा काम कर रहा है, and Ravan Raghav, जो उनकी फिल्म जनपत ललिपूर अकाल और सुखे की चपट में सबसे अधिक परेशान गाउ में निवास करने वाला अन्द आता है, इसे किसान कहते है, तहसिल महरूनी के किसान जन प्रतिनीदी विधाया, फेरन लाल के साथ जीला अधिकारी कार्यले, और एक ग्यापन देकर SDM के पताया कि कोटेडार किस तरह उनके हपका खाग्यान की काला बाजारी करते हैं, किसानों ने लगित पूर स्थीत घटांगर पर उब्रपदर्शन कर विरोच जता हैं, और सुखा, राहट, ओला, व्रिष्टी, आधिके मौवजे की मांग की, अधिकायों ने किसानों को आश्यासन कि उनकी समस्यों का निदान किया जाएगा। जनपत की तैसी महारूनी के अंतरगत एक गाउ में ट्रैक्टर मोटर साइकल की भिंदत में एक बच्ची समय दो मोटर साइकल सवार गायल हुआ। रस्ते में पोली से ट्रैक्टर नगड़ा, और सुथे ट्रैक्टर मार दिया तो किरपड़ा वहां फोन भी लगाया था। अबुलेंस को फोन लगाया था। अबुला कि मैं वर्दर एक उसरे कहां को बताया कि वहां है। वहां से आया तो वहां से आया तो वहां भी अमुलेंस तिन तिन रखाता है। और वहां कोई नहीं देखा दुटर बाप सी अपनी गाड़ी से लेध पर आया। लालिप्पुल एटियेम से जान साजी का रुपए चोड़ी करने वाले गिरोग के चार सबस्दे को कोटवाली पुलिस में बिरफ्तार किया। अधिकारियों की धर्श पकड़ के दोयां एससा एंग्वेंदर पक्ताब सीम मौजूद थी। तभी स्वैक टीम प्रभारी देवा सीम अपनी टीम के साथ मौके पर जाप पहुचे। और मौके पर मिले युवप को दबोच लिया। हर्याना के चाहत रगासी जिन्हों ने लगपूर में तीन गटनाई की बारे अपरिल के असपास और इन लोगों ने एक लाहस आठ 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 के असपास तीन अलग अलग अकांश निका लेते तो अमने इनको ट्राइक किया तो यह पाया है कि इनकी कारे प्रड़ाली यह थी कि जिन लोगों को ATM में सहाज़ता करते थे उसी प्रोसेस में उनका कार्ड बदल लेते थे और फिर यह जाहे तो विड्रॉल कर लेते थे कार्ड से लिमिट के अंदर और यदि उससे अधिका माउट निकालना है तो कार्ड से दूसरे कार्ड 37 ATM कार्ड मिलें जो 18 अलग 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 बैकों के हैं और लगवग 14,000 के दादराशी मिली एक गाड़ी जिसमें यह हर्यान से मूव करते थे और कुछ NDPS के अंतरद सामागरी मिली है तो इन सब को जो उचे दारा है उसमें की गरफदारी कर्फ़ी को चेल में जा जा रहा है और रिजाश्री क्रम यह भी पाई गया है कि उन्होंने लगवग 5-6 राज्चियों में मद्रप्रदेश, राजिस्तान, बिल्ली, बंजाब, अंधरयाना, अंतरप्रदेश और शर्तिजगरों में लगवग 15 अलग अलग सिटीज में कारवाई किया है कुछ ATM कार्ट्स कनेक पी हुए है उसरे राज्यों के अपका काउट और से और हमारे आसपास के जर्पतों में जैसे टीकमगड़ों छासी में definite connection established हुए है वाहे इनों ने कारवाई किया क्या क्या है क्योंकि फोटेश से और इनकी लोकेशन से और कार्ट की परामिदगे से पता चला है तो ये एक सक्रिय अंतराज जी गिरह हो था और ये काफी फास्ट मूव करते थे एक जगे से और यहां यह सिफ तीन पार रहे हैं तो कई असे बड़े जनपत जाहें काफी फ्रीकमेंट है तो और पहती से टीम कार्ट बरावन दूए तो मुझे अगर मैं नमान लगा हूँ क्योंकि अभी तो वेशना पूश्चाच जा रही है लेकिन मुझे लगता है कि कई लाग पा तरगत ग्राम सीलावन में एक योगती ने अपने घर में आग लगाने पूलिस ने योगती को जीला अस्पताल में बंती कर आया है हालत गंबी ओने पर उसे जहासी रेकर करते समय रास्ते में ही बहुत होगी शव को पोस्मोटन के लिए भेज जी वाले यह घटना की दहेज बताया जाना है योगती ने मरने से पहले जीला अस्पताल में अपने बयान दर्च करें इसका कार असार दहेज करता मुफरार प्याता मंगा चाल लाग रुपया लड़के ने कि मेरी नोकरी लगना है माबाद की आदे चाल लाग रुपय लेकिया अबर ना रखेंगे नहीं और भू हाल कर देंगे के ना मरने में ना जीने में और स्टर्चर करते थे परिवार वाले भी तो जिस दिन जिस दिन जिक नागटी उसकर भी तो फैरी में मारा लड़के ने बच्ची को मैं मा मा हूँ पर गिजा और तो बीमारा और शायद उन्हीं लोगोंने का था पुला के या पर इसंदप है तो हम लोग समया बच्चे को भाई या कोई अंगल भी है हमारे बच्चे की तो उमसे कहिए तो बोले नहीं हागन रहा सको तो यह मतूरा पुलिस ने 4 चोरों को गिरफतार किया जो अपने घुमने के शौक को पूरा करने के लिए चोरी के वारदात को अंजाम देते चोर हॉंडा सिटी गाड़ी में घुमते और चोरी को अंजाम देते पुलिस ने चोरों के पास से हॉंडा सिटी कार के अलावा सोने के जेवर नगत रुपए बरामत कि पुलीस ने मामना दर्च कर जाच शुरू कर दिये ये दिल्ली और NCR और प्लस हमारे गाजयबाद, मेरट और उत्राखंड, मतुरा, आगरा इसमें इनका एक शौकिया चोर थे ये और ये उंडा सिटी गाड़ी में चलते थे और आने इनके चार्ज चोर हैं Herrn, इनके दो चोर फिर किसी घर में जाते थे दो बार पहरे पे रहते थे और ताला तोल के छोड़ी करते थे और जो इनको पैसा या जेवर मिलते थे उसको ये सुनार को बेज के और उससे जो भी पैसे मिलते थे उससे ये अपना शौक पूरा करते थ कुछ ज्मके पैसे लिए कोता है जमर के र के के USंब गोमने और अपने बढशाप قूरा करने के लिए इस मैडान में आये और इंगेक रफ जो दिल्ली में है उत्राखंड में देरादून में घाजियाबाद में इस तरह के हजारों मुगत में है पहले भी जेल गए हैं वाड़े शातिर बनमाश है नहीं आपने गहां खामने के लिए जाने के लिए चोरी करने के लिए दो बारा पांचे जोवने के लिए आपने आपने रहे हैं चीफ खाल्चा दिवान चैरिटेबल सुसाइटी द्वारा उच्छ तरियो टप्निकों से लेस अंट्र मॉर्डन सुविधाय से बने अस्पताल में प्रेस कॉंफरेंस का आयोजन किया है जिसमें सीखेडी के प्रेदा चरेंजन सिंग चड़्डा मुख्य रुपने उपस्तित थे किशनते आईए जिस टिठे सब दुख जाए सिरियार किशनते आईए जिस टिठे सब दुख जाए आईदा आए समागम आई दी ए पैस कानफरांस जेदे विच स्पेशलिस्ट इन मेडिसंस सर्जरी इन्वेस्टिगेशन डेंटर सर्जंस ने शून लिये दिती और आप जिनू विस्थार नल दस्या गया कि एटीज एब बिगनेंग ओन लिए ये शुरुआत है जिस टरहां उननी सोच पिंजादे वेच एक स्कूल बनाया थी सिरिगोदार किशन पॉब्लिक स्कूल जी टी रोड अम्रसार ते आज कमिंजा स्कूल बन चके हन चार कालेज बन चके हन दो बिल्दकार बन चके हन एक वर्द क्लास और फनेज है ते दिलीज आस्पिटल हन तरंतार जास्पिटल हन से अम्रसार बीच भी हास्पिटल हन दमान ने निर्ना लिया कि जित्थे एज्यूकेशन साड़े कौम दे लई बचे लई जरूरी है ओ दे नाल दे नाल सेथ भी जरूरी है कोई भी रोग होए ओवी सन दूर करना चाहिए है अनपढ़नों पढ़ाके चंगी विद्या दे के ताकि आपना पवेख वीच चंगें चंगें बिजनस भी तरकिया कर सकन सरकार दे विचे नौक्रिया ले सकन मुड़िया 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 कम्पटियां विच भी कम्पीट करके अपना अस्तान पढ़ा सकन अज इस हॉस्पिटल नो सरजिनादा स्रोक है सारंजिस्चियों के दिना असी एक एड़ भी दिती है के सनु चंगे डाक्टर मिल जां ताके जेड़ा यह थे हुए उद तंदरुस्त हो के जावे खुश हो के जावे हर कम दे विच अपना रोल नबा सके चंगे तरह मापे निस सेवा कर सके काम दी सेवा कर सके हो इस मुश्चिन देनाल अज इथे असी गत्तर होए हैं आप जीदा एक वारी बहुत बहुत फेर तनवाद जे गुरु दियंबक्ष रहों देना दे लेंदा तक पाए जगा जगा जगां तरखाई काई गुरु दियंबक्ष रहों ते गुरु देना है छप्ड़ फार के देना है लेकिन उथे देना जेड़ा अगों चेंगे कमा वास्ते खर्च करे खर्च करे पठानकुट में रहने वाले जश्वन सिंग और उसकी पत्मी सिम्रंक और गुर्दासपूर से मुखेरिया जा रहे थे कि एक एनाराय मनीदर सिंग जो लेरो बाड़ी चला रहे थे उसने उन्डोले को बाड़ी से ठोक दिया जिससे जश्वन सिंग की तुरंट मौत हो गए उसकी पत्मी सिम्रंक की एस्पतार ले जाते समय मौत हो गए पुलीस ने एनाराय के बज़ाए किसी और के खिलाफ मामरा दर्ज करना चाहा तो मिटक के परिवार वालों ने गुर्दासपूर अमरेट से गोड़कर पुलीस के खिलाफ नारे बाजी की मांग की की अस्मी दोशी के खिलाफ मामरा दर्ज किया जाए पुलीस में एनारे मनिंदर के खिला कामरा दर्ज किया और दोशी को गिरखतार किया तब जाकर लोगों ने घरना खतन किया अमरित सर के पुदली घर में डॉक्तर रविंदर सिंग सेट पर कुछ अग्याद लोगों द्वारा गोलिया चलाने का मामिया सामने आया आवाज सुनी तो डॉक्तर घर से बहान निकले तो हमलावर ने डॉक्तर पर भी फाइरिंग शुरू कर दी लेकिन डॉक्तर बज गया कुछ गोलिया डॉक्तर की गाड़ी और कुछ गोलिया घर की दिवाद पर लगी डियस्पी गुल्पित सिंग का कहना है कि अग्या धंगलावरों पर मामने दर्स किया जाएगा यह डॉक्तर रबिंदर सिंग सेथी हैं सिवल सर्जन आफिस में एसमो लगी है जो इन्होंने रिपोर्ट की है पुलिस में के कल रात को क्रीब बारां बज़े जब यह घर के अंदर थे अपनी फैमली के साथ तो इन्होंने पांच-छे बुलिट जो फाइरिंग के हैं उसकी अपने घर के बाहर जो चलने की वो ओवाज इनको आई है उन्होंने इसके बंपर के उपर और इनके घर की जो दिवार है घोपर जो इस लिए एक फाइर उस पर लगा है और हमने मोके बर वो दो बुलिटों मिल गये हैं और जान जा रही है और इनकी स्टेटमेट हम रिकॉर्ड कर रहे हैं उसके रिकॉर्डिंग के अगली कार्वी है नहीं इनों नहीं अभी तक किसी पर शक तो शक नहीं हुदता है जी हम देख रहे हैं अगर हम इसी सिटीवी फोटेज मिलेगा तो मेरा नाम डॉक्टर रबिंदर सिठी है और कोई और बारा वजे रात को बहुत अबाजे आई हैं ऐसे लगा जैसे कोई फायर कर रहा है तो मैंने अपने ड्राइंग रूम का दर्वाजा खुला तो एक मैंने देखा कार सामने से जा रही तो मैंने बजिवक्त बंद कर दिया हम अंदर बे चले गए उसको दो तिन कंटे बाद हम भार आए जब देखा पहले तो साहरा पर वार फिर देखा और एक गोली ऊपर यह साहा लगी रहे और बाद में रेकार में भी देखके निया है को अर्व गैने है आज अ पर इसके बंपर में लगी हैओ आ कार्म हेस्व को आपने पिर परिपोर्ट दे टी थी ति seven प्रशासन से बाहन करते हैं, इस विक तो पूरी तरह से काम कर रहा है, हम चाहते हैं भी जो असली कलप्रिट है, उसको जल्दी से जल्दी पकड़ा जाएं। अब अब लगने से औपेरा हॉस को पूरी तरह से बंद करवा दिया गा। झाल झाल झाल